क्या होग अगर आपको सर्वाइब करना पड़े हंडे डेज एज एज एलिफेंट सोचे कि आप एक बेबी एलिफेंट और एकदम से बनल जाते हैं बड़े एलिफेंट में तो एज एलिफेंट मैं बहुत ज्यादा दिमागदार जानवर हूं और मुझे खाने में वीड और थिरेंट के सब्सक्राइब के बहुत ज्यादा क्लोज है तो नीचे जो तुम्हें सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है जली से उसे जाके दबा दो तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हम बढ़ते अपनी वीडियो की तरफ तो मैं सब्सक्राइब बेबी एल तोड़ता our एक आगे जीन आपनिग नाबर तो मुझे अचीक नादी और इससे दूरब्चाइब और तो यहाप यहाँ पर आ हिए न हमारी लीडर और उसे मानना चालू कर देता है और दोनों के बीच में एकितम खतरनाग फाइट होती है और आखर में जीत जाता है हमारा लीडर यह मुझे आके बताता है कि मैं तुम्हें समझाया था इन सब लोगों से दूर रहने के लिए तो यह मुझे दे देता है कुछ खाने के लिए क्योंकि मेरी हेल्थ बहुत जादा कम होगी थी और हम लोग खाते थे वीड और इतना सब बोलके वहां से चला जाता है तो मैं जली से इस वीड का बना ले तो ब्रेड तो मैं ब्रेड खा लेता हूँ थोड़ी बहुत है बढ़ प्रेड लागा बाता है लेकिन दूर में या बढ़ता है कैम साइड और मुझे नहीं पाताब ने जिसका बढ़ता हो теперь चैन से पर अच्ड़ और अदेखना चालू कर पता नहीं क्sky' 도 मुझे देख लेता हो और मेरी तरफ आता है भागते उससे बोलता है बच्चे तुमने बहुत बड़ी गल्ती कर दिया तुम मेरे जगा पे हो अब तुम मेंसे कोई भी जिन्दा नी वशने होना और यह मेरी तरह एक दम गुस्से में देखता है और मेरे उपर मारता है एक पंजा और मेरी काफी सारी हेल्थ खतम हो जाती तो मैं पास आता है और मुझसे बोलते है कि यहां पे काफी सारे खतरनाग जानवर और लोग है जो कि तुम्हें कभी मार सकते हैं तो मुझे बताते कि इसकी फैमिली को एक हंटर ने मार दिया था और यह बिचारा कुछ नहीं कर पाया था इसलिए मुझे देदे था एक सोड कि पर हमें नहीं होना चीह था और वहां पे मुझे दिखता है काफी सारे कर लेता है केज में और इन सब और बड़ा हो जाओ तो मैं आगे बढ़ता हूँ और मुझे आपे दूर में दीखता है वांडरिंग ट्रेडर और वहीं पर फूछता हूँ कि यह तुम्हें परिशान करता है यह बोलता है और वहां से भागना चलू करता है तो जैसे मैं पीछे देखता हूँ तो मुझे यह कुछ अजीब से हो जाता है और मुझे माना चलू कर देता है लेकिन इसे दो तीन हीट में निप्टा जेता हूँ यह सिर्फ दिखने में खतनाक था वैसे इसमें कोई दम नहीं था तो मैं दूर में देखता हूँ जो उसके पतले में कुछ आईरन के टूल्स तो मैं उसके बैठ जाता हूँ और मैं इसे बोलता हूँ कि मुझे नदी पार करवाने के लिए और तभी मुझे आ जाता है यह तो वही नदी है जहां पर क्रॉकोडाइल मुझे मारने आ रहा था तो मैं पहुच चुक्छ चुक्छा था हूँ तो मुझे दून के मार देगा हंटर फिर स तो मुझे की कमजोरी बदा चल जाती है जो की ता पानि यहां पर काफी सारी खाने की चीज़े मिल जाती है जैसी की हेबेल जल्दी नको तोड़ता हूँ तो रात हो चुकी थी और मुझे रहने के लिए घर चीए था क्योंकि मेरे बीड़ों पर कोई भी हमला कर सकता है तो तो मुझे यहां पर दिखता है मेरा सबस्वेट दूश्मन जो कि एक आरन गोलम है तो मैं जल्दी से इसको माना चालू करता है कुछ हाइट पे चड़के तो बस एक लास टीट में आता है और यहां पर मुझे देता है तीन आरन तो जल्दी से मैं इसे बना ले तो एक बकेट कारओं यह मिर उपर हमला करना चालू करता है तो मुझे भागना पर दो पता नहीं मुझे क्यों मारा था और दो उसके पहुझत हुआ कि चैक्रीपर जोकी शायद इस बॉडिगार ने बाए कि पहले यह भी उनके साथ ही था लेकिन इन लोग ने उसे बहा निकाल दिया तो यह मुझे देता है कुछ आर्मर जिसकी मतलब से मैं उन कर देता हुँ और यह लोग मुझे बताते हैं कि काफी दिनों से इनको इसे कैद करका रखा हो तो तो मैं देखता है इससे बड़ा के जिसमें बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और मैं इन से बचने के लिए थोड़ा सा दूर भागना पड़ता है लेकिन तभी मैं देखता यह लोग बदेनी दूर भागना चालू करते हैं जैसे मैं पीछे मूट के देखता है बहुत बड़ा राश्यास शायद बहुत बड़ा क्रोकोडाइल था मुझे मारना चालू कर देता है तो पूरी मेरी स्क्रीन लाल हो जाती खुना खुन हो जाता है तब ही मैं देखता हाथी बोलता है उसे रुकने के लिए और खुदता है सिदा पानी में और यह वह हाथी था जिसमें मुझे पहले टाइगर से बचायाता है तो जली से आगे उसको माना चालू करता है दोनों के वीचे खतनाक फाइटिंग होती है और आकरी में उससे हरा देता है तो मैं जली और इता सब बोलने के बाद वहाँ से चले जाते है अपने बच्चों के साथ तो मैं भी अपनी फैमिली के साथ आगे बढ़ जाता हूँ और मैं सीधा पहुच जाता हूँ जगा पर जहाँ पर मैं रहा था अभी हंटर के साथ तो जैसे मैं पहुच्छता हूँ आपर तो हं घाना खिला दे तो सबको और शायद रोग वीचारे बहुत जादे भूखे थे तो उनको खाना देने के वाद मैं बहार आता है तो हैं पताथ हैं तो सब दोनों बड़े जिराफ को मार देता है और फिर आखने में से बच्चा बच्चता है तो ये पिलेजर को बोलता है बेबी जिराफ को मानने के लिए और खुड चला जाता है उस आउट पोस्ट के अंदर तक के जाने का इंतिजार करा था ताकि मुझे ना देखे और फिर जैसे मैं देखता हूँ कि ये लोग बेबी जिराफ को मानना चालू करते है तो मैं सीधा खुदता हूँ इनके उपर और इनको एक एक करके मानना चालू करता हूँ और बीचारे ये लोग मुझे कुछ भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि मैं पास सौट था खतनाक वाला तो ये बेबी जिराफ मुझे थैंक्यू बोलता है और मैंसे बोलता हूँ तुम मेरे साथ आजो जल्दी से उसके पहले कि वहंटर हमको देख ले तो जल्दी से मैं इसको अजीब से लोग जिनकी मुंडी थी गाए की तो मैं इंको मानना चालू करता हूँ क्योंकि ये लोग मुझे मार रहे थे तो फिर मुझे पता चलते हैं कि गाए की ये वाली प्रशाती जो नॉर्मल गाय को कैद करके रखती और उनको मारती है पता नहीं क्यों जैसे ये लोग मुझे फ्रीज कर देते एक जगह पे नेकिन मैं इनको निप्टा देता हूँ जल्दी से और यहाँ पे इनका केश तोड़ देता हूँ मैं ताकि ये लोग बाहर आ सकें तो जैसी सारी गाय बाहर आ जाती है मुझे दूर में दिखते हैं इन लोग का बॉस जो की दूद मुझे क्योंकि मुझे खुथ को बहुत जादा बड़ा करना जल्दी क्यूंकि मुझे बहुत सारी खतनाक लोग को हराना तो मैं जल्दी से उसको एक दूद ले ले तो अपनी पकेट में और आगे बढ़ता हूँ तो मुझे यहाँ पर दिखते हैं कुछ राइनो ज लीडर जो पुरा गोल्ड का सूट पैन के था उसे भी निप्टा देता हूँ उसके बाद मैं जली से खाले तो गोल्डन एपल और वहाँ पे जो था राइनो वापिस से होश में आ जाता है तो यह मुझे थैंकि बोलता है बचानी के लिए और फिर मैं ऐसे बोलता हो कि क्या म करते हैं जरता है एंसे मार देता है और वहोड़ी से वहोड़ी था हांइड जम से मार देता हूँ और काफी तके यहादा मैं जली से लेकर लेकार लेकर हो पर यहांकि फाने इसे ब्रक अपर ने और देखता है और यहां कर चानबja ने हो करता है और अग्दम अध़уска के घंध करना देता है मुझे बाकी सब जानवरों की भी रक्षा करनी पड़ीगा और इतना सा बोलके मर जाता है तो मैं बेभी जिराफ को अपने साथ लेके चलता हूँ तुम इसका नाम मुझे कॉमें जाके बता हो तो मैं पहुंच हुआ है जंगल बाहर में और एक फॉर्म में चलते हैं मैं सीध सब्सक्राइब लेकिन एक लास्ट मारता है और मर जाते हैं और तब ही मैं देखता हूँ कि बेभी जिराफ लेका आया था कावी सारा पानी तो फेक देता नीचे और मैं उसी के मदब से चड़की वापीस से उपर आ जाता हूँ तो मैं बहुत ज्यादे बहुत अच्छे द देखता है और देखता हूँ तो भागती वाठ एंव फिर से हमला करता है कि मैं इसे मारता हूँ बहुत गंदी तरीके से अपनी सौर्ण से और बीचार कर चुपके बैठ जाता है तो मैं लास्ट मारता हूं तो मुझे बहुत ज्यादे बुरा लग रहा था लेकिन क्या जीव सा था ये शायद को विजाड का विलेजर था जिसने की मकडी को अपने कंट्रोल में किया हूँ था जो कि कुछ नहीं करी तो मैं इसको देदेता हूँ और साथ में जगह पहुछता हूँ जाब मैं पी ले तो पोशिन और मैं बढ़ आता हूँ जाता हूँ और बड़ा मैं पहुचता हो आगे और मैं सीधर जाना था भी नीमन लायन को बाने के लिए तो मैं पहुचता हो डेजर्ट बायों में काफी दिन तक के ट्रावल करने गान और मुझे मिल जाती उसकी गुफा जैसे बसके पास जाता हो तो मुझे देखते भागते वाता है तो पहले तो मुझे मुझे मिल जाती इसकी स्कीन और पता नहीं मैं उसका क्या करना था तो भी मैं रख ले तो और मैं बढ़ता अभी आगे और मैं पहुच चुकर थे काफी सारे मैमल्स जो कि एकदम बढ़े वाले हाथी होते तो मैं इंसे मदद मागने के लिए जाता हूँ पर लेकिन यहां पे इन लोगों कोई तो परिशान कर रहे थे ऐसे ब्लैक कलर के लोग जो की पता नहीं बीच में ब्लैक आउट कर ले रहे थे मुझे और पीछे पता नहीं यह स्केलिटन क्यों आ रहा था इसको पर निप्टा देता हूँ तो काफी सारे आ जाते एक दम से मेरो पर औ सब्सक्राइब तो मैं इनको एक एक करके निप्टा तो अपनी सौट से और पता निन में कुछ ज़्यादा दम था और वहां पर दूर मुझे दिखते इनका बड़ा लबॉस लेकिन शायद हम उससे डर गया था तो मैं लोग से पुछता हूँ क्या लोग मेरी हेल्प और मुझे यहाँ पर दिखता है एक आइस माउंटेन तो मैं जली से चड़ना चालू कर देता हूँ पहाड क्योंकि हो सकता है एकदम टॉप में जाकि मुझे कोई तवसी जगह मिल जाए जो की काम क्यों तो जैसे मैं टॉप में पहुछता हूँ कि से हंटर के बारे में कु और मैं इसे पूछता हूँ कि कौन साल विरेजर मेरी हेल्प कर सकता है तो मुझे बताते कि तुम्हें पर जाना पड़ेगा यहां पहुछता हूँ और दूर में देखता हूँ तो मुझे वही वाला विरेजर मिलता है जिसने की मुझे पोशन बनाके दिया था जिससे मैं बड़ा हो चुका था भी तो मैं से पुछता हूँ कि हंटर का पर तो यह मुझे बोलता है कि मैं इसे नहीं बताऊंगा उसके लिए मुझे चीज़ चाहिए और वो चीज़ थी स्नो लेपड की स्कीन तो मुझे बीचारे स्नो लेपड को जाकर मानना पड़ेगा तो मैं जाता है इसे मुझे मैप मिल जाएगा मैं उसके सामने मार दिया है श्रैक बेकार आरन गोलम तो मैं आगे बढ़ता हूँ और मैं वापी से पहुँछ चुगा था जंगल में तो इस बार मुझे आपर दिखते काफी सारे गोरिला तो पहले तो मेरे उपर हमला करते क्योंकि लोग बहुत दरे हुए था लेकिन मैं नहीं समझाता हूँ कि मैं इनकी हमक्रे लिए वह इनकी बताते कि बच्चों को काफी सारे लोगों कर लिया था और यह लोग कई पर लेके जा रहे तो मुझे पताते वहां तक के जाने कर रस्ता तो मेरे कि पीची भीच आते कुछ द लोके पहुत लाग में पहुता ऑफ सीधा पहुंने के पहुंशने के लिए पलोग मुझे बता दो तो पहले मेरे पास आता है और मैं उसे बोलता हूं कि हंटर का आप मुझे बता दो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा तो यह बोलता है कि उसके पहुंचने के लिए पहले तुम्हें मुझे मानना पड़ेगा तो हम दोरों के बीचे बैटल स्टार्ट होते लेकिन मैं जल्दी लोग यह लोग मेरे पर हमला करना चालू करते हैं पहले दूर से पॉइजन वाले एरो से तो मैं उनके पास जाके मानिंग उनकी कोशिश करता हो लेकिन यहां पे लोग कुछ ज़्यादे ताक्षा तो यह उनको भी खतम कर देते हैं और तभी जो में हंटर है वो देखता है है और सिदा कुछता है मैदान वे और पता है तक के आने कर देने कर वह सच ऍविदा है पेहना पर और चालू हो कर देते हैं पहुत जईजर चलना हो चलना चाले मार जाता w और अपनी family का पूरा बदला ले लिया तो और भी काफी सारे जानवरों का तो बस है इस वीडियो के लिए इतने हैं और अगर तुमें वीडियो अच्छ लगा इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को लाइक हैं ता फॉर्डित हो तो नीचे subscribe को बटन उसे जाके दबाद तो मैं मिलता तुम से अगले वीडियो में तब तो के लिए बाई झाल झाल झाल